नमस्कार दोस्तों, आपको ये तो पता ही होगा कि India ने काफी भारी मात्रा में LAC, जो लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल है, वहां पर मिलिट्री प्रेजेंस बढ़ा दी है। ऑलमोस्ट 50,000 ट्रूप्स वहां पर डिप्लॉय कर दिए गए हैं इंडियन गवर्नमेंट द्वारा। तो इस हिसाब से लगभग 2 लाख इंडियन आर्मी के सोल्जर्स वहां पर प्रेजेंट है, जो कि 2020 के मुकाबले 40% से ज्यादा है। आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि ऐसा क्या कारण है कि India ने इतना बड़ा स्टेप ले लिया, चाइना के इंटेंशंस क्या है, क्या दोनों sides India और चाइना हाई एल्टीट्यूड एरिया पे फाइट कर पाएंगे, क्या India के लिए two front war एक पॉसिबिलिटी है और क्या हमें Quad members से मदद मिल सकती है। ये सब कुछ हम detail में जानेंगे इस वीडियो में। आपके बहुत सारे कंफ्यूजन्स दूर होने वाले हैं आज, तो वीडियो अंत तक देखिए। अगर आप याद करें तो लास्ट ईयर 2020 में अराउंड मई के आसपास चाइनीज और इंडियन सोल्जर्स में भिड़ंत हो गई थी। गलवान रीजन में दोनों कंट्री के सोल्जर्स आमने सामने आ गए थे। दोनों साइड से कुछ कैजुअलिटीज भी हुई। इवेंचुअली एक अग्रीमेंट पे दोनों sides आए और चाइना ने अपना आर्मी पीछे ले लिया। बट अभी रिसेंटली हुआ यह है कि चाइनीज प्रेसिडेंट जो है शी जिनपिंग, उन्होंने गलवान में जो सोल्जर्स मारे गए उनके फैमिलीज को मेडल्स दिए पर्सनली और इनफैक्ट कहा कि कम्युनिस्ट पार्टी को ऐसे हीरोज की और जरूरत है। इसी दौरान India के जो रक्षा मंत्री है राजनाथ सिंह जी, वो लद्दाख के दौरे पे थे। उन्होंने वहां से एक स्टेटमेंट जारी किया कि India कोई भी धमकी सहन नहीं करेगा और 50,000 additional troops LAC पे भेज दिए। अभी मैं आपका एक कंफ्यूजन दूर करना चाहूंगा कि एलओसी और LAC अलग है। एलओसी माने लाइन ऑफ कंट्रोल जो India Pakistan का बॉर्डर है, और LAC माने लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल जो India और चाइना का बॉर्डर है। India ने इतनी बड़ी मात्रा में अपने सोल्जर्स India China border पे डिप्लॉय कर दिए, इसका मेजर कारण है बढ़ता हुआ चाइनीज अग्रेशन। आज की डेट में India ने अगर इतना बड़ा स्टेप लिया है तो इसका रीजन एक ही है कि चाइना ने भी वहां पर बहुत सारा अपना सोल्जर्स डिप्लॉय करके रख दिया है, जिसके चलते India को ये डर है कि चाइना यूनिलैटरली खुद ही स्टेटस क्वो को चेंज करने की कोशिश करेगा। आज के डेट में ये अनक्लियर है कि चाइना के पीएलए पीपल्स लिबरेशन आर्मी ने कितने सोल्जर्स India China border पे डिप्लॉय करके रख दिए हैं। बट India ने ये डिटेक्ट कर लिया है कि चाइना ने अपने एडिशनल फोर्सेस तिब्बत से शिनजियांग मिलिट्री कमांड तक भेज दिए हैं, जो कि India China border के काफी करीब है। इतना ही नहीं तो चाइना उस जगह पर रनवेज, बिल्डिंग्स और बॉम्ब प्रूफ बंकर्स भी बना रहा है। इन बंकर्स में fighter jets, long range artillery, tanks को रखा जाएगा। इनफैक्ट ऐसा भी मालूम पड़ा है कि चाइना ने S four hundred missile system जो है वो भी बॉर्डर पे तैनात करके रख दी है। हमने भी रशिया से एस फोर हंड्रेड मंगाया है, पर हमारा फर्स्ट ऑर्डर आने के लिए दिसंबर एंड तक हमें रुकना पड़ेगा। आपको ये भी मालूम होगा कि चाइना ने रिसेंटली तिब्बत एरिया में एक बुलेट ट्रेन सर्विस शुरू कर दी है। इसके चलते चाइना कभी भी अगर India के साथ टेंशन बढ़ जाती है तो additional soldiers forces मंगा सकते हैं within minutes from its main area, from its plains to the Tibetan area. But India को भी हमें कम नहीं समझना चाहिए, क्योंकि प्रीवियसली अगर आप देखें तो India के जो मूव्स होते थे वो स्ट्रैटेजिकली चाइनीज अग्रेशन को ब्लॉक करने के लिए होते थे। बट इस पर्टिकुलर टाइम में, आज की डेट में, इंडियन कमांडिंग फोर्सेस उस स्थिति में है, उस जगह पे है कि हम अटैक भी कर सकते हैं और चाइनीज टेरिटरी को एक्वायर भी कर सकते हैं अगर जरूरत पड़ी तो। इस स्ट्रैटेजी को offensive defence कहा जाता है। इनफैक्ट India ने एडिशनल हेलीकॉप्टर्स भी डिप्लॉय कर दिए हैं, तो अगर जरूरत पड़े तो वो हेलीकॉप्टर्स कश्मीर वैली से सोल्जर्स को अपलिफ्ट करेंगे और टिबेटन प्लेटो पे डिप्लॉय कर देंगे। पर यहां पर मैं आपको ये बता दूं कि दोनों India और चाइना को टिबेटन प्लेटो पर लड़ना काफी मुश्किल हो सकता है। वो इसलिए है क्योंकि टिबेटन प्लेटो जो है वो एक हाई राइज पर है और दोनों India और चाइना, उनका काफी एरिया जो है वो प्लेन एरिया है और उनका काफी पॉपुलेशन उस प्लेन एरिया में रहता है। उसी पॉपुलेशन से उनके सोल्जर्स आते हैं। तो उन सोल्जर्स को उस हाई राइज पे, उस प्लेटो पर लड़ना एक डिफिकल्ट टास्क हो सकता है क्योंकि उस प्लेटो पर ऑक्सीजन लेवल की कमी पाई जाती है। बट इसी प्रॉब्लम को निपटने के लिए दोनों India और चाइना ने अपने अपने तरीके निकाल लिए हैं। चाइना जो है वो अपनी आर्मी को उस प्लेटो पर एक महीने के लिए भेज देती है, फिर वहां से कुछ लोगों को वापस बुलाती है और दूसरा नया फ्रेश बैच टिबेटन प्लेटो पर जाता है। On the other hand India क्या करता है कि India अपने सोल्जर्स को एक हफ्ते के लिए उस प्लेटो रीजन पर भेजता है, उसे वहां पर ट्रेनिंग देता है कि कैसे वो सस्टेन कर सके एंड इवेंचुअली और ज्यादा सोल्जर्स उनको ज्वाइन करते हैं। बट रिसेंटली चाइना ने काफी स्मार्ट मूव किया है। उन्होंने क्या किया कि टिबेटन प्लेटो पर, टिबेटन जो एरिया है टिबेट का, वहां पर अनएम्प्लॉयड यूथ जिनको भी काम नहीं है उनको आर्मी में रिक्रूट कर लिया। अभी ऐसे लोग, ऐसे यूथ, उनको तो बचपन वहां पर ही गया है, तो उनको कम ऑक्सीजन में रहने की आदत है, तो वहां पर लड़ना, वहां पर सस्टेन करना, उस हार्श क्लाइमेट को सहन करना उस टिबेटन यूथ को काफी अच्छे से आता है। अब हम ये देखेंगे कि भाई चाइना के इंटेंशंस क्या है और क्या वो एक्चुअल में वॉर चाहता है India के साथ। देखिए, अगर आपने बारीकी से India चाइना के रिलेशंस पढ़े हैं तो आपको ये तीन मेजर पॉसिबिलिटीज लग सकती हैं। पहला ये कि चाइना जो है वो India से नाखुश है क्योंकि India ने क्वाड ग्रुप ज्वाइन कर लिया है। इनफैक्ट ज्वाइन ही नहीं किया, बहुत एक्टिवली उसमें पार्टिसिपेट भी कर रहा है। रिसेंटली आपने देखा भी होगा कि ऑस्ट्रेलिया, जापान, USA और India जो क्वाड ग्रुप फॉर्म करते हैं, ये चार देश, इन्होंने अपना जो डिफेंस एक्टिविटीज है, military activities, naval activities Indian Ocean में काफी बढ़ा दी है। तो जाहिर सी बात है कि चाइना को इस बात से काफी चिढ़ है। इनफैक्ट उसे ये डर भी है कि अगर USA India के साइड पर है तो चाइना का जो ईस्टर्न बॉर्डर है उस पर अमेरिका और India से उसको खतरा है। और जब हम नेवल ड्रिल्स करेंगे USA, Australia, Japan के साथ इंडियन ओशन में, तो चाइना के तो पसीने छूटने ही हैं।
दूसरा और पॉसिबल कारण हो सकता है कि चाइना को इंडिया का चिकन नेक जो है वो कैप्चर करना है और स्टेटस को को चेंज करना है। जिनको पता नहीं चिकन नेक क्या है, मैं आपको बता दूं कि चिकन नेक जो है वो एक 60 किलोमीटर लॉन्ग और 22 किलोमीटर वाइड सिलीगुड़ी कॉरिडोर है जो कि वेस्ट बंगाल एरिया में आता है। अगर वो कैप्चर कर लिया चाइना ने तो जो हमारा नॉर्थ ईस्टर्न रीजन है वो मेनलैंड एरिया, मेनलैंड इंडिया से अलग हो जाएगा। तो यही सिलीगुड़ी कॉरिडोर मेनलैंड और नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स को ज्वाइन करता है। और अगर एक बार चाइना ने इसको कैप्चर कर लिया तो चाइना अग्रेसिवली अपना क्लेम अरुणाचल प्रदेश और दूसरे अन्य राज्यों पर भी कर सकता है। तीसरा रीजन और क्वाइट पॉसिबली मुझे जो लगता है कि यही कारण हो सकता है वो है चाइना का बढ़ता हुआ अग्रेशन ताइवान की तरफ। ये कोई सीक्रेट नहीं है, आने वाले एक दो साल में चाइना जो है वो ताइवान पर अपना ऑक्यूपेशन अग्रेसिवली करने की कोशिश जरूर करेगा। और ये सिर्फ मैं ही नहीं कहता, ताइवान के फॉरेन मिनिस्टर जो है वो खुद ये कहते हैं कि चाइना आने वाले समय में वॉर करना चाहता है ताइवान के साथ। आपको यहाँ पर लगेगा कि चाइना तो ताइवान के साथ लड़ेगा, तो भाई फिर इंडिया के साथ वॉर क्यों होगा? तो मैं आपको यहाँ पर बता दूं कि अगर चाइना ने ताइवान पर अटैक कर दिया तो यूएस फोर्सेस एक्टिवेट हो जाएंगी और इंडिया जो है वो क्वाड ग्रुप का एक मेंबर है, तो USA इंडिया के थ्रू चाइनीज टेरिटरी में एंटर कर सकती है, ऐसा चाइना को डर है। इसलिए भी शायद चाइना ने एडिशनल फोर्सेस एलएसी पर डिप्लॉय कर दिए हैं। अगर मैं अपना पर्सनल ओपिनियन दूं तो मुझे लगता है कि आने वाले समय में चाइना के साथ हमारे टेंशन्स बढ़ेंगे and it's time for us कि हम चाइना को हमारे बिगेस्ट एनिमी का टैग दे पाकिस्तान से लेकर। पर मैं आपको यहाँ पर यह भी बताना चाहता हूं कि इंडिया के लिए काफी डिफिकल्ट होगा चाइना के साथ वॉर करना। ये मैं इसलिए कह रहा हूं क्योंकि इवन दो इंडिया एक मेंबर है क्वाड ग्रुप का, अगर कल को वॉर होती भी है तो सबसे पहले सिर्फ जापान हम तक पहुंच सकता है मदद के लिए। ऑस्ट्रेलिया और USA को आते आते बहुत टाइम हो जाएगा और तब तक डिस्ट्रक्शन काफी हो सकता है। इतना ही नहीं, कल को अगर हम USA की मदद लेते भी है टू टैकल चाइना तो हमें काफी सारे फ्रंट्स पर कॉम्प्रोमाइज करना पड़ेगा, जैसे कि डिप्लोमेटिक फ्रंट्स पर हो गया, फॉरेन रिलेशंस, डिफेंस रिलेशंस, उन पॉलिसीज पर हम USA की कठपुतली तक बन सकते हैं। और हिस्ट्री से तो हम यही सीख सकते हैं कि USA ने कभी भी अपना प्रॉफिट देख के ही सामने वाली पार्टी को मदद की है, उतने सेल्फलेसली कभी भी मदद नहीं की। तो it's it's difficult to rely on USA. देखिए, ये समझना बहुत ही जरूरी है, दोनों साइड्स के जो आर्मी है, इंडिया और चाइना, अगर वो दोनों भी भारी मात्रा में आर्मी डिप्लॉय करते हैं तो चांसेस है कि आर्मी प्रोटोकॉल फॉलो नहीं किए जाएंगे। ऐसे में होगा ये कि छोटी मोटी लड़ाइयां हो जाएंगी और वो छोटी मोटी लड़ाइयां ही आगे चलकर फुल फ्लेजेड वॉर का भी रूप ले सकती है। और मैं आपको ये भी बता दूं कि रिसेंटली चाइना ने पाकिस्तान के लिए कुछ स्टेटमेंट्स किए हैं, जैसे कि हमारा आयरन फ्रेंड है, ऑल वेदर फ्रेंड है, तो ये सारी स्टेटमेंट्स भी इंडिया के लिए खतरे की घंटी है। इन दोनों के फ्रेंडशिप का मतलब है कि इंडिया को टू फ्रंट्स वॉर पे भी जाना पड़ सकता है। और अगर कल को इन तीन न्यूक्लियर कंट्रीज में वॉर होती भी है तो ये किसी सुसाइड से कम नहीं है, सिर्फ एशिया के लिए ही नहीं बल्कि पूरे वर्ल्ड के लिए। बट पर्सनली अगर मैं बोलूं तो मैं मोदी गवर्नमेंट की यहाँ पर तारीफ करना चाहूंगा, क्योंकि as compare to previous governments ये पहली बार हो रहा है हिस्ट्री में कि हम एक्चुअल डिसीजंस ले रहे हैं, एक्चुअल एक्शंस ले रहे हैं चाइना को काउंटर करने के लिए। अर्लियर होता था ये कि हम स्ट्रेटेजिकली मूव्स लेते थे ताकि चाइना को ब्लॉक कर सके, हम डिफेंसिव पोजीशन पे हो जाते थे, बट आज के टाइम पे हम offensive defence की पोजीशन पर हैं, जो कि मेरे हिसाब से एक कमेंडेबल जॉब है। ऑल्सो प्रीवियस गवर्नमेंट्स के मुकाबले ये गवर्नमेंट जो है वो डिफेंस सेक्टर में और डिफेंस एक्शंस में काफी आगे है। As a criticiser of this government मुझे पता है कि इस गवर्नमेंट में काफी सारे फ्लॉज है। फ्रीडम ऑफ स्पीच और एक्सप्रेशन तो I don't know कौन से ग्रह पे चले गए हैं, लेकिन अगर हम बॉर्डर प्रोटेक्शन की बात करें तो मोदी गवर्नमेंट से बेटर काम आज तक किसी भी प्रीवियस गवर्नमेंट्स ने नहीं किया। आपको क्या लगता है कि आने वाले टाइम में क्या होगा? इंडिया को two front war लगना पड़ेगा या नहीं? या इंडिया को डिप्लोमेटिक चैनल्स का यूज करके, बातचीत करके चाइनीज आर्मी और अपने आर्मी को डिसएंगेज करने की जरूरत है और उनको वापस विड्रॉ करने की जरूरत है? Let me know your views and do share my video and subscribe to my channel. आपका एक सब्सक्रिप्शन uh, मुझे काइंड ऑफ रिवॉर्ड देता है और इंटरेस्टिंग और, और इंफॉर्मेटिव वीडियोस आपके लिए लाने के लिए। Thank you very much. मेरा नाम है Prajak and I will see you in the next one. जय हिंद।